Hello everyone, welcome to TestQuiz. TestQuiz में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम अपना जो टॉपिक देख रहे थे लाभ एवं हानि, प्रॉफिट एंड लॉस, उसके हमने बहुत सारे वैरायटीज़ को कवर किया है और उसी सीरीज़ में हम कुछ और टाइप ऑफ जो उसमें क्वेश्चंस आते हैं उसको कवर करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि जो प्रॉफिट एंड लॉस वाला जो चैप्टर है लाभ और हानि, ठीक है, इस चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चंस हमें देखने को मिलते हैं और इसकी वैरायटी भी बहुत ज़्यादा होती है और इन सबको बनाने का तरीका भी अलग-अलग होता है, ठीक है। इसलिए हम हर एक टाइप को हर एक क्लास में अच्छे से डील करने वाले हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में कुछ अलग टाइप से आप इसको टाइप थ्री या टाइप फोर नाम दे दीजिए और हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जैसे जब मैंने प्रॉफिट एंड लॉस वाली क्लास को स्टार्ट किया था तो मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूला बताया था। क्या था वो formula? P one upon P two is equals to hundred plus minus R upon hundred plus minus R, ठीक है। या फिर मैं इसे नाम दे दूं R one and R two. और ये प्लस और माइनस क्या डिनोट करते हैं? प्लस जब हम लेंगे जब वहाँ पे प्रॉफिट होगा और माइनस हम तब लेंगे जब वहाँ पे हमें लॉस या फिर हानि होता हुआ दिखाई देता है। क्लियर? तो आज की क्लास में भी इसी क्वेश्चन जो ये, ये जो फॉर्मूला है इसी पे बेस्ड हम क्वेश्चंस करेंगे, बट इसका जो तरीका है क्वेश्चन पूछने का वो थोड़ा अलग होता है। चलिए समझते हैं कि किस तरह से वो क्वेश्चन को पूछता है, ठीक है। अच्छा, हम पहला क्वेश्चन पहले नहीं करने वाले हैं, हम दूसरे क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं ताकि आप लोगों के लिए इजियर हो, ठीक है। तो हम दूसरे क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पढ़िए दूसरा क्वेश्चन। एक दुकानदार तीन रुपए में आठ पेंसिल खरीदकर उसे किस भाव से बेचे कि उससे साठ प्रतिशत का लाभ हो, ठीक है। तो आपने क्वेश्चन पढ़ लिया। एक दुकानदार तीन रुपए में आठ पेंसिल खरीदकर क्या कर रहा है, यहाँ पर P1 क्या दिया है पता है आप लोगों को, सॉल्यूशन वन, ठीक है। जो जो गिवन है, जो जो दिया गया है पहले हम वो लिख लेते हैं, ठीक है। तो P1 कैसे दिया हुआ है, ये दिया है कुछ इस फॉर्म में, तीन रुपए में आठ पेंसिल। तो आप इसको इस टाइप से लिख सकते हैं, तीन रुपए में आठ पेंसिल, ठीक है। तो ये है वैल्यू आपके P1 की, खरीद कर उसे किस भाव से बेचे कि उसे साठ प्रतिशत लाभ हो। मैंने आपको बताया था कि इस P1 वाले में जब भी हम खरीदेंगे या फिर कॉस्ट प्राइस की बात आएगी तब हम सिंपल इसे हंड्रेड परसेंट ही ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पे प्लस माइनस आर वन नहीं करेंगे। नाउ क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि P2 क्या होगा, P two क्या होगा? मतलब कितने रुपए से कितने कितने रुपए में खरीद कर हम कितने पेंसिल बेचेंगे, ठीक है? कितने रुपए में खरीद कर आप कितने पेंसिल बेचेंगे, तब आपको जो प्रॉफिट है are to है, वो साठ परसेंट का हो, लाभ हो, ठीक है? सारी वैल्यूज पता चल गई। अब हम इन वैल्यूज को पुट करते हैं, ठीक है? चलिए स्टार्ट कीजिए। P one upon P two तो ये क्या है? थ्री बाई एट ये हम लोग को नहीं पता, मैं इसे x या फिर y नाम दे देती हूँ। तो ये x upon Y ठीक है? ये हमें निकालना है। मैंने बोला था कि जब भी हम खरीदेंगे तो उसे हम हंड्रेड परसेंट ही अज्यूम करेंगे। अगर ये नीचे वाले में किस भाव में बेचे, किस भाव में बेचे कि इसको साठ परसेंट का लाभ हो तो हंड्रेड प्लस सिक्सटी, लाभ मतलब कि प्लस करना है तो हंड्रेड प्लस सिक्सटी ये कितना हो जाएगा? वन हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है? सारी वैल्यूज पता है, आप x upon Y बहुत इजीली निकाल सकते हो, या फिर इसे ही हम क्या P2 कहते हैं, ठीक है? तो चलिए देखते हैं। हाँ तो फिर क्या करना है आपको? चलिए इसको पक्षांतर करते हैं या फिर ट्रांसफर करते हैं, ठीक है? तो ये इधर ट्रांसफर हो गया, समझिए थ्री बाई एट इंटू ये वन सिक्सटी इधर गया और अपॉन में आ गया हंड्रेड। ये एट से एट टू ज़ा सिक्सटी, ठीक है, ये ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड, ठीक है? तो अपॉन एक्स अपॉन वाई की वैल्यू क्या आई? थ्री बाई फाइव। इसे ही हम क्या कहेंगे? पी टू। मतलब कि हमारा आंसर क्या आया कि तीन रुपए में, अगर आप तीन रुपए में पेंसिल को खरीदेंगे, तीन रुपए में अगर आप पांच पेंसिल खरीदेंगे, ठीक है, तीन रुपए में अगर आप पांच पेंसिल खरीदोगे ना, तब जाके आपको साठ परसेंट का लाभ होगा। क्लियर हुआ ये क्वेश्चन? बस इस फॉर्मूले को आपको अप्लाई करना है। P one upon P two is equals to hundred plus minus R one upon hundred plus minus R two. बहुत इजीली बन जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये मैंने वन लिख दिया था, ये क्वेश्चन टू का सॉल्यूशन है ना। चलो अब स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन क्या था आप लोगों का? यदि एक फल विक्रेता एक रुपए में पांच संतरे खरीदता है, ठीक है, दर से खरीदकर उस संतरे को बेच देता है, उसको चालीस प्रतिशत का लाभ होता है। उसके द्वारा एक रुपए में खरीदे गए संतरों की संख्या बतानी है, ठीक है। तो एक फल विक्रेता एक रुपए में पांच संतरे की दर से संतरे बेचता है, जिससे उसको चालीस प्रतिशत का लाभ होता है। उसके द्वारा एक रुपए में, अब एक रुपए में वो कितने संतरे को उसने खरीदा है, ठीक है, उसने कितने संतरों को खरीदा है ये आपको बताना है। तो क्या करोगे आप लोग?
ठीक है, पहले वही हमें P1 P2 पता है, ठीक। अब हमें क्या हमें क्या बताना है, मैंने हमेशा बोला कि P1 में आप कितने खरीदे गए हैं उस वैल्यू को आप हमेशा रखेंगे। क्लियर? तो P1 में कितने खरीदे गए हैं, तो एक रुपए में सपोज वो X संतरे खरीद रहा है, ठीक है, और इसको हम लोग 100% लेते हैं, मतलब कि यहाँ पे R1 की कोई वैल्यू नहीं है, ये 100% लेंगे हम लोग, ठीक है। P2, P2 का मतलब क्या है कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि एक रुपए में पांच संतरे वो बेच रहा है, तो ऐसा करने पर उसे कितने परसेंट का लाभ होता है, R two is equals to forty percent. ये लाभ है ना, लाभ है तो आप इसको ऐड कर दोगे, जो जो दिया हुआ है आपको पता चल गया, ठीक है। खरीदे गए, खरीदे गए इसलिए मैंने P1 को खरीदे गए में लिया है, ठीक है। तो अब आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है कितने संतरे उसने खरीदे हैं एक रुपए में। तो चलिए P1 की value one by X, P two की वैल्यू वन बाई फाइव, एक रुपए में पांच संतरे खरीद रहे हैं, मैंने बोला खरीदा है तो हमेशा हम इसको हंड्रेड ही लेंगे। और P2 चालीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है तो हंड्रेड प्लस फोर्टी ये हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टी। क्लियर हुआ? ठीक है। अब हम क्या करेंगे, x की वैल्यू निकाल लेते हैं कि कितने संतरे मिले हैं उसको भाई, ठीक है। चलो वन बाई एक्स, ये वन बाई फाइव इधर चला जाएगा, क्लियर। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, टू वन ज़ा टू और टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो यहाँ पे one by X is equals to क्या आया, वन बाई सेवन। अब इसको आप पलटोगे तो x is equals to seven, मतलब कि ये क्या है, सात संतरे। ये क्लियर हुआ आपको? तो क्वेश्चन में क्या पूछा था कि एक फल विक्रेता एक रुपए में पांच संतरे की दर से संतरे बेचता है, ठीक है। अब ये बेच कितने में रहा है, एक रुपए में पांच संतरे बेच रहा है, तो इसको चालीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है। तो क्वेश्चन में ये पूछा गया था कि इसने कितने संत, मतलब कितने रुप, एक रुपए में इसने कितने संतरे खरीदे थे, ठीक है। तो इसने एक रुपए में सात संतरे खरीदे थे और बेच कितने रहा है, एक रुपए में पांच संतरे बेच रहा है, दो संतरे का फायदा है, इसलिए इसको चालीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है। क्लियर हुआ ये क्वेश्चन? तो इस तरह से हम ऐसे इन क्वेश्चंस के आंसर को निकालते हैं।
प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है? प्रैक्टिस करने से सारे क्वेश्चंस आप लोगों से बनेंगे। और कुछ नहीं, बहुत इजी है, बस इस फॉर्मूले में आप पुट करते जाइए और आपके सारे आंसर्स बहुत ही इजीली आपको मिल जाएँगे, ठीक है? चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है तीसरा क्वेश्चन। एक फल विक्रेता दस रुपए में पाँच संतरे, दस रुपए में पाँच संतरे खरीदकर पंद्रह रुपए में छह संतरे बेचता है, ठीक है? तो बताइए उसके लाभ या हानि का प्रतिशत। मैं ये उम्मीद करती हूँ कि ये सबको ही आप लोग इस क्वेश्चन को अपनी कॉपी में मुझसे पहले बना लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है? तो P1 की वैल्यू क्या दी हुई है? P1 दिया हुआ है दस रुपए में पांच संतरे खरीदता है, ठीक है? आपको पता है जब भी खरीदने वाली बात आएगी, खरीदना मतलब कि क्रय मूल्य वाली, तो हम लोग यहाँ पे परसेंट हंड्रेड परसेंट ही कंसिडर करेंगे। P2 की बात करता है कि पंद्रह रुपए में वो छह संतरे बेचता है, ठीक है? दस रुपए में पांच संतरे खरीद रहा है और पंद्रह रुपए में छह संतरे बेच रहा है, तो इससे होने वाले आपको प्रतिशत, लाभ हो चाहे हानि हो, उस प्रतिशत को आपको निकालना है। सारी वैल्यूज हमें पता है, बस परसेंटेज निकालना है, ठीक है? चलिए पुट करते हैं P1 one upon P two, तो दस बटे पाँच, ठीक है, ये फिफ्टीन अपॉन सिक्स, पंद्रह बटे छः, ठीक है, ये तो हमारा हंड्रेड ही रहेगा। मैंने बताया है कि जब भी खरीदने वाली या फिर क्रय मूल्य वाली बात आएगी तो हम इसको हंड्रेड ही कंसिडर करने वाले हैं, ठीक है। अब बात करते हैं hundred plus minus R two की, ठीक है। तो हंड्रेड या तो इसको प्रॉफिट होगा या तो इसको लॉस होगा, तो मैंने क्या लिख दिया, प्लस माइनस are. अब ये वाली वैल्यू को हम इधर ट्रांसफर कर रहे हैं, हंड्रेड प्लस माइनस are, ठीक है, is equals to hundred into ये फिफ्टीन बाई सिक्स इधर मल्टीप्लाई में जाएगा और ये इधर आकर क्या हो जाएगा, डिवाइड में जाएगा, ठीक है। तो ये टेन नीचे और ये फाइव ऊपर, ठीक है। इसके बाद चलिए इसको कैंसिल आउट कीजिए, ये हो गया फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है, ये क्या हो गया, फाइव टू ज़ा टेन हो गया, हमने ठीक किया है ना, हंड्रेड प्लस माइनस are को इधर ट्रांसफर कर दिया और उसके बाद ये टेन बाई फाइव इसको नीचे ट्रांसफर किया, ये फिफ्टीन बाई सिक्स। चलिए अब इसको हम करते हैं कैंसिल आउट, फाइव टू ज़ा टेन हो गया। अब इसको फिर करते हैं ये फिफ्टी टाइम्स में और ये फिफ्टीन फाइव से कितना होता है, फिफ्टीन फाइव ज़ा होता है सेवेंटी फाइव, और इसको अगर हम सिक्स से करें तो क्या ये सिक्स से कैंसिल होने वाला है? हाँ ये हो जाएगा।
सिक्स वन ज़ा सिक्स, वन बचा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो कितना आया? One twenty five. क्लियर? अब हम क्या करेंगे, ये आर तो है प्लस माइनस में, ठीक है, देखते हैं क्या है। 125 में से 100 यहाँ से ये प्लस में है, इधर जाके माइनस में हो जाएगा, तो आर की वैल्यू आई प्लस में आ रही है 25%, मतलब कि उसको 25% का लाभ होगा। ठीक है, तो आपने क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन देखिए, दस रुपए में उसने पाँच संतरे खरीदे, ठीक है, और पंद्रह रुपए में वो छह संतरे बेच रहा है, तो उसको कितने प्रतिशत का लाभ हुआ? हमें क्या बोला गया था, होने वाले प्रतिशत लाभ या हानि को बताइए। तो हमने क्वेश्चन में ये सारे डेटा को पुट किया और हमें क्या मिला, हमें मिला आर का प्रतिशत जो कि पॉजिटिव में है। इसका मतलब ये है कि हमें क्या हो रहा है, 25% का लाभ हो रहा है। क्लियर? क्लियर हुआ ये क्वेश्चन? ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो जो चौथा क्वेश्चन है आपका वो है ये, एक रुपए में 40 पिन बेचकर एक दुकानदार 25% का घाटा करता है। ठीक है, 20% का मुनाफा प्राप्त करने के लिए उसे एक रुपए में कितने पिन बेचे जाने चाहिए? मैंने पहले से ही क्लियर कर रखा है, P1 P2 की वैल्यू आप क्रय मूल्य हो चाहे विक्रय मूल्य हो, दोनों में ही पुट कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, सॉल्यूशन 4 हम देख रहे हैं। P1 is equals to क्या बोल रहा है, एक रुपए में 40 पीने बेचता है, तो वन रुपीज में 40 पिन बेचकर कितने कितने रुपए इसका घाटा कर रहा है, तो R is equals to minus twenty five percent, पच्चीस प्रतिशत का नुकसान कर रहा है, हानि हो रही है। तो क्या बोल रहा है, बीस प्रतिशत का मुनाफा प्राप्त करने के लिए are to अगर आपको बीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए, ठीक है, तो आपको पी टू एक रुपए में कितने पिन बेचने चाहिए, इसकी वैल्यू हम एक्स पिन ले लेते हैं। ठीक है, अब चलिए स्टार्ट करते हैं इसको सॉल्व करना। P1 की value one by forty, P two की value one by X is equals to R one कितना है, पच्चीस प्रतिशत की हानि है, सौ में से पच्चीस को माइनस कर दीजिए, आएगा आपका पचहत्तर, सेवेंटी फाइव। और कितने प्रतिशत का लाभ हो रहा है, एक सौ बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है। ठीक है, चलिए वन बाई एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो सपोज़ ये वन बाई एक्स इधर ट्रांसफ़र हो गया है तो वन बाई फोर्टी है ना, यहाँ पे वन बाई फोर्टी है, मल्टीप्लाई होगा वन बाई ट्वेंटी और ये जो सेवेंटी फाइव है वो इस तरह से नीचे आ जाएगा। ये थ्री टाइम्स में हो जाएगा और थ्री वन ज़ा थ्री और ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स में। तो वन बाई एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? वन बाई ट्वेंटी फाइव और जब आप इसको पलटेंगे तो आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। X is equals to twenty five ठीक है? इस तरह से आपको एक रुपए में 25 पिन बेचोगे, तब आपको 20 प्रतिशत का लाभ होगा। अगर आप एक रुपए में 40 पिन बेचोगे तो आपको 25 सॉरी 25 प्रतिशत की हानि होने वाली है। ठीक है? तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। इजी है, ठीक है? बस आपको टाइप ध्यान में रखना है ये, ठीक है? आप लोग जितने भी मैं क्लास में जो भी अलग अलग टाइप्स करवा रही हूँ, उसको आप type one, type two, type three देकर ही इन क्वेश्चंस को बनाइएगा, ताकि आप जब क्वेश्चन मतलब एग्ज़ाम हॉल में जाएँगे क्वेश्चंस बनाने के लिए तो ये जो टाइप्स हैं उनको कैसे बनाते हैं वो आपके माइंड में क्लिक करेगा, ठीक है? अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव हम देखने वाले हैं। क्वेश्चन पढ़िए। कुछ नारंगियां, ठीक है, नारंगियां वही संतरे, एक रुपए में आठ नारंगी के भाव से खरीदी गई और एक रुपए में दस नारंगी के भाव से बेची जाती है, ठीक है। एक रुपए में आप आठ नारंगी खरीद रहे हो और एक रुपए में दस नारंगी बेच रहे हो, तो ऑब्वियसली हानि हो रही है। तो वही पूछा है कि होने वाले हानि का प्रतिशत क्या है। चलिए बनाइए क्वेश्चन को। P one is equals to क्या है, एक रुपए में आठ नारंगी, क्लियर। तो जब भी जब भी हम खरीदते हैं तब ये हंड्रेड परसेंट ही रहता है। P two is equals to एक रुपए में दस नारंगी आप बेच रहे हो, तो होने वाले आर प्रतिशत की हानि को बताना है, ठीक है। हानि होना है मतलब कि माइनस में, ठीक है, हंड्रेड माइनस are ही लिखेंगे हम उसको, ठीक। चलिए P1 की वैल्यू क्या है, one by eight, P two की वैल्यू क्या है, वन बाई टेन। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये तो हम हंड्रेड ही रखते हैं, है ना। अब क्या बोला है, होने वाले हानि को बताना है, तो हंड्रेड, यहाँ पे मैं प्लस माइनस नहीं लिखने वाली हूँ, यहाँ पे डायरेक्ट बोला है कि हानि हो रही है तो मैं माइनस are ही यहाँ पर कंसिडर करूंगी, ठीक है। चलिए हंड्रेड माइनस are को इधर ट्रांसफर कर दीजिए, यहाँ पर क्या है? हंड्रेड, ये मल्टीप्लाई में इधर जाके वन बाई टेन, ठीक है, और ये वन बाई एट, यहाँ वन बाई एट और ये एट ऊपर गया, ठीक है, ये ज़ीरो से ये ज़ीरो कैंसिल, तो hundred minus R is equals to eight ten ज़ा एटी होता है ना, आठ दम अस्सी होता है, ठीक है। ये आर इधर गया और ये प्लस में है तो इधर आकर माइनस हो गया, ये माइनस are इधर आकर प्लस are हो गया, तो are is equals to क्या हो गया, हंड्रेड में, हंड्रेड में से एटी माइनस हो गया तो कितना हुआ, बीस प्रतिशत की हानि हो रही है, देख लो, ठीक है। इस तरह से हमने ये क्वेश्चन भी देख लिया। तो कुछ नारंगी जब एक रुपए में आठ नारंगी खरीद रहे हो आप, ठीक है, और बेच कितना रहे हो, एक रुपए में दस ठुक नारंगी बेच रहे हो, तो आपको हानि हो रहा है। कितना हानि हो रहा है, तो वो हम लोगों ने निकाल लिया कि हमको बीस प्रतिशत की हानि हो रही है, ठीक है। इस तरह से हमने प्रॉफिट एंड लॉस का एक और जो वैरायटी है, एक और जो टाइप है, उसको क्लियर किया, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you. मिलते हैं अगले क्लास में एक नए टाइप के साथ। Stay home, stay safe.